नमस्कार, मैं नवल किशोर न्यूरोथेरेपिस्ट दो हज़ार पाँच से न्यूरोथेरेपी की प्रैक्टिस कर रहा हूँ और आज हम इस वीडियो में आपको कुछ नया सिखाएंगे। आज हम सीखने वाले हैं कि हम नाभि को कैसे चेक करेंगे। जब नाभि अपनी जगह से खिसक जाती है तो बहुत सारी समस्याएं आने लग जाती हैं। आपको लूज मोशन हो सकता है, आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकती है, आपको माइग्रेन हो सकती है, आपको वॉमिटिंग की फीलिंग आ सकती है और कई ऐसी समस्याएं जिसकी वजह से आपकी पूरी लाइफ स्टाइल ख़राब हो सकती है। और आपको बताऊं, इन पंद्रह साल के अनुभव में हमने चेक करा है, हमने देखा है, पेशेंट को अनुभव करा है कि अगर नाभि लंबे समय तक अपनी जगह से खिसक जाए तो आपको आई बी एस की समस्या हो सकती है, आप डिप्रेशन में जा सकते हैं, आपका वेट लगातार कम हो सकता है। तो ज़रूरत है कि हमें समझना पड़ेगा कि हमारी नाभि कहीं खिसकी तो नहीं है। हम अपना इलाज बहुत लंबे समय से करा रहे हैं और पता चला कि हमारी नाभि अपनी जगह पे नहीं है, तो आपकी बीमारी कभी ठीक नहीं हो सकती। तो आइए इस वीडियो में सीखते हैं कि हम नाभि को कैसे चेक करते हैं। जब भी हम किसी की नाभि को चेक करेंगे तो उसको सीधे सिंपल लिटा दीजिए, हाथ नीचे होने चाहिए, बॉडी रिलैक्स होनी चाहिए और एक चीज़ को जरूर ध्यान करना है कि खाली पेट होना चाहिए। अगर आप किसी को डिनर के बाद में, लंच के बाद में, ब्रेकफास्ट के बाद में डिनर किसी की नाभि चेक करते हैं तो परफेक्टली आपको नहीं आएगी और डायग्नोज भी नहीं होगी। इसलिए जब भी किसी की नाभि चेक करेंगे, खाली पेट नाभि को चेक करेंगे या अगर कुछ खाया हुआ है तो चार घंटे का गैप करेंगे। उसके लिए सीधा सिंपल सा, जैसे ये लेटे हुए हैं इसी प्रकार लेटाना है। मेल के ऊपर हम डायरेक्ट पेट के ऊपर टच करेंगे, मैं आपको बताऊंगा कि हम कैसे चेक करेंगे इसको, और फीमेल के ऊपर आप कपड़े के ऊपर चेक कर सकते हैं, लेकिन आपको बारीकी से हर चीज़ समझानी है, इसलिए मैं कपड़ा हटाकर आपको बताऊंगा कि नाभि कहाँ कहाँ खिसक सकती है और खिसकने की वजह से क्या क्या समस्याएं आ सकती हैं। तो नाभि को एक बार मैं दिखा देता हूं आप लोगों को। ये इनकी नाभि है और इसके बाद में नाभि का मतलब ये है कि जो नाभि के अंदर जो धड़कन हमें सुनाई देती है वो धड़कन नाभि के ऊपर ही होनी चाहिए। अगर धड़कन अपनी जगह पर नहीं है तो यानी कि नाभि अपनी जगह पर नहीं होगी और वो आपको प्रॉब्लम करेगी, आपको कोई ना कोई समस्या देगी। नाभि को हम चेक करेंगे, तीन उंगलियां इस तरीके से मिलाकर अंगूठे के साथ में यहां रखेंगे और इनके धड़कन को सुनने की कोशिश करेंगे। जैसे इनकी नाभि अपनी जगह पर है और अगर ये अपनी जगह पर ना होती तो कैसे हम चेक करेंगे? नाभि ऊपर हो सकती है तो हल्का सा हम ऊपर की तरफ जाएंगे और इस धड़कन को सुनने की कोशिश करेंगे। नाभि थोड़ी सी और ऊपर हो सकती है नाभि और ऊपर हो सकती है। केवल तीन स्टेप में ही हम इसको चेक करेंगे। यहां अगर नाभि जाएगी तो आपको वॉमिटिंग की फीलिंग आपको आएगी, यानी कि आपको बार बार वॉमिटिंग के सेंसेशन आएगी, आपको कुछ भी खाएंगे वॉमिटिंग होने लगेगी अगर नाभि ऊपर की तरफ जाती है। अगर नाभि दाएं या बाएं जाएगी, यानी कि नाभि को अगर मैं यहां चेक करूं, अगर ऊपर नाभि नहीं मिलती है तो उसके बाद में हम नाभि को राइट साइड में चेक करेंगे, इधर, फिर थोड़ा सा इधर, फिर थोड़ा सा इधर, तीन ही पॉइंटों में चेक करेंगे नाभि से, इस धड़कन को महसूस करेंगे। और अगर ये नाभि इधर की तरफ होगी तो आपको लूज मोशन होने के चांसेस हैं, आपको पेट में दर्द होने के चांसेस हैं, और ये माना जाएगा कि आपको इन्फेक्शन की वजह से नाभि अपसेट है। यानी कि जब नाभि राइट साइड में जाएगी। जब नाभि लेफ्ट में, यानी कि इधर, इधर और इधर, यानी कि तीन पॉइंट अगर हम जब चेक करते हैं लेफ्ट साइड में, तो जब नाभि इधर आएगी तो इसका मतलब है कि नाभि इधर खिसकेगी तो आपको कॉन्स्टिपेशन होने के चांसेस होंगे, आपको कब्ज की समस्या हो जाएगी, आपका पेट डेली साफ नहीं होगा। और नाभि अगर नीचे की तरफ होगी, इधर, ये तीन पॉइंट नीचे चेक करेंगे यहां, तो इसमें आपको हमेशा फीमेल्स के अंदर ध्यान करिए, पीरियड से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, मेंस्ट्रुअल साइकिल टाइम पर नहीं आएंगे, यानी कि मासिक धर्म आपको टाइम पर नहीं आएंगे, ओवर आएंगे या गैप कर कर आएंगे, यानी कि नॉर्मल आपको ब्लीडिंग नहीं होगी, ये हंड्रेड परसेंट इसका प्रूफ है। नाभि नीचे की तरफ खिसकी होगी। मेल के अंदर ये प्रोस्टेट की समस्या को भी लेके आ सकती है, मेल के अंदर यूरिन की समस्या को भी लेके आ सकती है कि आप जब यूरिन करने जाते हैं तो आपको यूरिन एक बार में क्लियर नहीं होगा। तो नाभि को यहां हम चेक करेंगे। तो मैंने आपको बताया कि नाभि ऊपर जाएगी तो वॉमिटिंग की फीलिंग, नाभि अगर लेफ्ट में जाएगी यानी कि इस तरफ जाएगी राइट में तो आपको लूज मोशन की फीलिंग, नाभि अगर आपको लेफ्ट में जाएगी इधर इस तरफ जाएगी तो आपको कॉन्स्टिपेशन की फीलिंग, और नाभि नीचे जाएगी तो पीरियड से रिलेटेड आपको समस्याएं हो सकती हैं। और नाभि अगर अपनी जगह पर है तो आपको कोई भी समस्या नहीं होगी, यानी कि नाभि और लंबे समय से अगर नाभि डिस्टर्ब चल रही है आपकी तो आपको आई बी एस की समस्या हो जाती है। आई बी एस में क्या है कि आपकी जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है ये स्लो हो जाएगी या फास्ट हो जाएगी, जिसकी वजह से आपको लूज मोशन या कॉन्स्टिपेशन या दोनों तरीके की सेंसेशन बनी हो सकती है। तो नाभि का हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण रोल है। और नाभि को कैसे चेक किया, मैंने आपको बताया कि नाभि को ऊपर चेक करते हैं, नाभि को बाएं और दाएं चेक करते हैं, और नाभि को हम नीचे चेक करते हैं। तो किसी भी पेशेंट को अगर लंबी समय से समस्या चल रही है तो उसकी नाभि को जरूर चेक करना है। उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो में आपने कुछ नया सीखा होगा।
और इसी प्रकार सीखते रहने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल बटन जरूर दबाइए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए ताकि ज़्यादातर लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें और बिना किसी दवा के, बिना किसी साइड इफेक्ट के अपने आप को ठीक रख सकें। तभी लोग दवाइयों से बच सकते हैं, अपने महंगे से महंगे खर्चे को बचा सकते हैं। तो धन्यवाद करता हूं आप लोगों का। आप इसी प्रकार अपना समर्थन मुझे देते रहिए और हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।